वेल्कम टू माई चैनल आज यहां पे बात करने हैं century text style के यहां पे quarter 3 के result के बारे में कैसे रहे हैं यहां पे नतिज़े वो यहां पे देखते हैं जो total income आई यहां पे 1261 करोड के आसबास आई है जबकि last quarter यहां पे 1133 करोड के आसबास आई thi लाश्ट इयर अगर बात करें तो 1182 करोड के असपास आई थी तो इंकम में यहां पर अच्छा कासा improvement देखने को मिल रहा है quarter on quarter basis पे year on year basis पे दोनों पे यहां पर देखने को मिल रहा है अब इनके जो expenses हैं वो खर्चे हैं वो यहां पर कितिया है तो 1096 करोड यहां पर इस quarter total expenses आए है last quarter 1109 करोड आये थे और last year यहां पर 1130 करोड के असपास आये थे तो expenses में भी यहां पर कमी है यह देख सकते quarter on quarter year on year तो profit यहां पर जम किया आएगा क्योंकि खर्चे कम है और income जादा हुई है तो profit before tax यहां पर अगर आप देखोगे तो 106 करोड के असपास आए है last quarter यहां पर 23 करोड के असपास आये थे last year यहां पर 52 करोड के असपास आये थे तो quarter on quarter basis पर अच्छा कासा jump दिखाई पड़ रहा है और year on year basis पर भी profitability में यहां पर अच्छा कासा jump दिखाई पड़ रहा है और जो taxes है taxes के बाद भी same चीज़ यहां पर देख सकते हो कि जो profit after tax है यहाँ पे वो भी यहाँ पे अच्छा गासा year on year और quarter on quarter यहाँ पे देखने को मिल रहा है तो यहाँ पे century textile के जो result है वो यहाँ पे अच्छे है, result यहाँ पे good है, अच्छे जिन नतीजे पेस किया है कमपनी ने, जिन लोगों को वीडियो समझ में आया, तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पे नयवाने चैनल को सब्सक्राइब करें इस quarter से अगले quarter तक का हमारा जो सब्सक्राइबर का target है, वो यहाँ पे 20K है, हम देखते हैं कि आप लोग यहाँ पे 20K का सब्सक्राइब का target एचीव करवा पाते हो कि नहीं